नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं Jaya Gupta. आ, इस वीडियो में मैं 13 गुना लाभ पाने के लिए धनतेरस पर क्या खरीदे और दुर्भाग्य से बचने के लिए धनतेरस पर क्या ना खरीदे, ये आपको बता रही हूँ। दीपावली महापर्व की शुरुआत धनतेरस से होती है और यह त्योहार हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की तेरस से स्टार्ट होकर कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की दूज तक चलता है, इसलिए इसे हम महापर्व कहते हैं। इस धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरि की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन भगवान धन्वंतरि का जन्म हुआ था, क्योंकि इसी दिन समुद्र मंथन के दौरान भगवान धन्वंतरि अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे। ये उनका प्रादुर्भाव दिवस है, इसलिए उसे हम जन्मदिन के रूप में मनाकर उनकी पूजा करते हैं। इसके अलावा चूंकि इसका नाम है धनतेरस, तो धन के देवताओं की भी हम इस दिन पूजा करते हैं। तो धन के देवताओं के खजांची यक्षराज कुबेर और धन की देवी लक्ष्मी की भी इस दिन पूजा की जाती है और इसी कारण से यह दिन खरीदारी के लिए अत्यंत शुभ माना गया है। इस दिन यदि आप शुभ वस्तुओं की खरीदारी करते हो तो माता लक्ष्मी की कृपा आपके परिवार पर साल भर बनी रहती है, साल भर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहती है। इस दिन कुबेर आपके लिए अपना खजाना खोल देते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि सारी दैवीय शक्तियां इस दिन धरती पे आती है, आपके घर पे भी आती है और घर पे जब वह आपके देखती है, यदि उनकी पसंदीदा वस्तुएं मिलती है तो वो आपको 13 गुना ज्यादा फायदा देती है। ये तेरस का दिन है, इसलिए हर चीज 13 गुना बढ़ जाती है और फायदा भी 13 गुना होता है। लेकिन यदि आप देवताओं को नाराज करने वाली वस्तु खरीदते हैं तो बर्बादी भी होती है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि इस दिन आप क्या खरीदें जो आपके लिए शुभ हो, आपके घर की सुख समृद्धि को वृद्धि करने वाला हो। साथ ही साथ ये भी बताने वाली हूँ कि क्या नहीं खरीदें ताकि आपके घर में कोई अशुभ न हो और आपको देवताओं की नाराजगी नहीं झेलनी पड़े। तो आइए देखें, और आप ये जानना चाहते हैं कि क्या चीजें शुभ होती है और क्या अशुभ होती है, तो आप मेरा वीडियो अंत तक जरूर देखिए। आइए देखते हैं सबसे पहले कि धनतेरस पर क्या खरीदना शुभ होगा। लक्ष्मी और गणेश जी की मूर्ति। धनतेरस के दिन आप लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्ति खरीदिए। गणेश जी प्रथम पूज्य देवता होते हैं, इसलिए उनकी मूर्ति के साथ लक्ष्मी जी धन की देवी की मूर्ति खरीदिए, या यूं कहें कि धन की देवी लक्ष्मी जी की मूर्ति के साथ प्रथम पूज्य देवता गणेश जी की मूर्ति खरीदिए तो वो बहुत शुभ होती है। पर ये मूर्ति सोने, चांदी, पीतल या मिट्टी की या पाना के रूप में होनी चाहिए, कागज के पाने के रूप में।
कांच की और स्टील की मूर्ति मत खरीदिएगा, वो अशुभ मानी जाती है। और पीतल, ताम और इनकी जो मिट्टी की या चांदी की या सोने की ये मूर्तियां आप खरीद कर दीपावली के दिन इनकी पूजा कीजिए और इसको आपकी तिजोरी में रख दीजिए, बहुत ही फलदायी होगी ये मूर्ति आपके लिए। दूसरी चीज आप खरीदे माता लक्ष्मी का स्फटिक का श्री यंत्र। माता लक्ष्मी का श्री यंत्र माता लक्ष्मी को विशेष प्रिय होता है और आप यदि स्फटिक का श्री यंत्र खरीद कर और उसकी पूजा करते हैं दिवाली के दिन और उसे तिजोरी में रखते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही शुभदायी होगा। तो इसलिए माता लक्ष्मी का श्री यंत्र जरूर खरीदिए। सोने चांदी के सिक्के, धनतेरस के दिन आप सोने चांदी के सिक्के खरीद सकते हैं जिनमें माँ लक्ष्मी और गणेश जी की फोटो होनी चाहिए। पंचम जार्ज मत खरीदिए, जार्ज पंचम को नहीं पूजना है आपको, गणेश जी और लक्ष्मी जी को पूजना है। तो गणेश जी और लक्ष्मी जी के चित्र वाले सिक्के ही खरीदिए। दिवाली के दिन इनकी विधि पूर्वक पूजा करके और अपनी तिजोरी में रखिए। यह धन संपत्ति के लिए बहुत ही फलदायी और शुभ होते हैं। सोने चांदी के आभूषण, धनतेरस के दिन आप सोने चांदी के आभूषण खरीदते हैं तो वो भी बहुत शुभ माना जाता है। आभूषण बहुत महंगा हो ये जरूरी नहीं है, आप नाक का एक लौंग या कांटा खरीद सकते हैं या पैरों की बिछुड़ी चांदी के जेवर के रूप में खरीद कर भी घर ला सकते हैं। ये कितना भी बड़ा या कितना भी छोटा हो सकता है, परंतु यदि आप सोने चांदी का जेवर खरीदते हैं तो वो बहुत शुभ माना जाता है। बर्तन, धनतेरस के दिन यदि आप सोने चांदी के आभूषण नहीं खरीद सकते हैं तो कोई बर्तन खरीद लीजिएगा। धनतेरस के दिन आप यदि एक चम्मच भी खरीदते हैं, एक गिलास भी खरीदते हैं तो वो बहुत फलदायी माना जाता है। इससे आपकी समृद्धि में वृद्धि होती है। परंतु ये ध्यान रहे कि ये बर्तन स्टील और एलुमिनियम के नहीं होने चाहिए। बर्तन आप पीतल के खरीदें। धनतेरस के दिन वैद्य धन्वंतरी की पूजा होती है और पीतल उनकी सबसे प्रिय धातु थी, इस वजह से ही धनतेरस के दिन पीतल के बर्तन खरीदना शुभ माना जाता है। परंतु बर्तन को खाली लेकर घर में प्रवेश न करें। उसमें भले आप पानी भर लें, भले आप शक्कर भर लें, अनाज भर लें, पर कुछ लेकर जाइए, क्योंकि जब भगवान धन्वंतरी प्रकट हुए थे तो उनके हाथ में जो कलश था उसमें अमृत भरा हुआ था। तो आप ऐसे ही कोई पीतल का या कोई भी बर्तन लेकर घर में प्रवेश करते हैं तो आप अमृत लेकर अपने घर के अंदर आते हैं।
गोमती चक्र, गोमती चक्र धनतेरस के दिन आप 11 गोमती चक्र खरीदते हैं तो बहुत ही शुभ होंगे। इससे आपके परिजनों की सेहत और समृद्धि बढ़ती है। दिवाली के दिन इनकी पूजन करके फिर इनको पीले वस्त्र में बांधकर आप तिजोरी में रख दीजिए, इसका बहुत ही शुभ फल होता है। धनिया, जो धनिया आप खाते हैं, मसाला जो होता है आपका, वो खड़ा धनिया आप इस दिन जरूर खरीदिए और दिवाली में लक्ष्मी पूजा के समय धनिया लक्ष्मी जी को चढ़ाइए और उसके बाद उसके कुछ बीज को आप गमले में बो दीजिए। यदि उसका स्वस्थ पौधा निकलता है तो इसका मतलब है कि आपकी आर्थिक स्थिति वर्ष भर बहुत अच्छी रहनी है। पौधा सामान्य होता है यानी आपकी आर्थिक स्थिति सामान्य रहनी है, तो इसलिए इसे भी आप खरीद के और पूजा में चढ़ाइए और दो दाने चार दाने गोमती चक्र के साथ अपनी तिजोरी में रखिए। झाड़ू, झाड़ू के बारे में माता लक्ष्मी का वास होता है। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदने से घर में लक्ष्मी जी का प्रवेश होता है और ये झाड़ू जो होता है ये घर से नकारात्मकता को दूर करता है। तो झाड़ू खरीदने का सांकेतिक अर्थ यही है कि घर से हम तंगी और बाधाओं को बाहर कर रहे हैं और घर में सकारात्मकता को, लक्ष्मी जी को लेकर आ रहे हैं। बही खाते, जो व्यक्ति व्यापारी है उन्हें अपने व्यापार के लिए वर्ष भर के लिए बही खाते धनतेरस के दिन शुभ मुहूर्त में खरीदना चाहिए और दिवाली के दिन उनका पूजन करने के बाद उन्हें यूज करना चाहिए अगले वर्ष के लिए। कोड़ी, ऐसा माना जाता है कि कोड़ी लक्ष्मी जी के साथ समुद्र मंथन के दौरान प्रकट हुई थी, इसलिए कोड़ी की भी दिवाली के दिन पूजा की जाती है और इसे अलमारी में रखना बहुत शुभ माना जाता है। अलमारी में कोड़ियां रखने से हमेशा धन के भंडार भरे रहते हैं। आइए आप देखते हैं धनतेरस पर क्या खरीदे तो अशुभ होता है, क्या नहीं खरीदना चाहिए हमें धनतेरस पर। तो लोहा और एल्यूमिनियम, धनतेरस के दिन लोहा और एल्यूमिनियम मत खरीदिए, एल्यूमिनियम के बर्तन नहीं खरीदने चाहिए, इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये शनि की धातु होते हैं और धनतेरस के दिन इनको खरीदने से बचना चाहिए। खाली बर्तन घर पर न लाएं। अभी मैंने आपको बताया था कि पीतल के बर्तन आप खरीदे तो उसे भरकर घर में ले जाएं, ऐसे ही खाली बर्तन घर में न लाएं। जब भी कोई बर्तन आप खरीदें तो उसमें भले ही जल ही भर लें या उसमें शक्कर भर लें या कोई अनाज भर लें, पर वो भर के ही अपने घर में उसको लेकर आएं। क्यों? क्योंकि इस दिन भगवान धन्वंतरी अमृत कलश लेकर प्रकट हुए थे और वो जो आ, आ, जल या अन्न आप भरेंगे वो अमृत के समान होगा आपके परिवार के लिए।
काले रंग की वस्तु या काले कपड़े इस दिन नहीं खरीदने चाहिए, क्योंकि काला कलर नकारात्मकता और दुर्भाग्य का प्रतीक होता है, अशुभ माना जाता है, इसलिए इस दिन काले कलर की वस्तु या काले रंग के कपड़े नहीं खरीदने चाहिए। स्टील नहीं खरीदे, स्टील लोहे का ही एक रूप होता है, इसलिए इस दिन स्टील के बर्तन नहीं खरीदने चाहिए। आ, स्टील की बजाय आप पीतल के, तांबे के या ब्रॉन्ज के बर्तन खरीदेंगे तो वो शुभ माने जाएंगे, स्टील के बर्तन नहीं खरीदने चाहिए। धारदार हथियार, अधिकतर धारदार हथियार लोहे से बने होते हैं और लोहा शनि का प्रतीक होता है, इसलिए धारदार हथियार नहीं खरीदने चाहिए। और धारदार हथियार तोड़ने का काम करते, जोड़ने का काम नहीं करते, इसलिए भी इन्हें नहीं खरीदा जाता है। कार या वाहन, वाहन नहीं खरीदना चाहिए। वाहन यदि आपको खरीदना भी है तो आप एक दिन पहले उसका भुगतान कर दीजिए, धनतेरस के दिन मत कीजिए, क्योंकि वाहन में भी लोहा होता है, इसलिए वाहन को धनतेरस के दिन नहीं खरीदना चाहिए। आर्टिफिशियल ज्वेलरी, आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी धनतेरस के दिन भूल से भी मत खरीदिए। इसकी जगह आप सोने चांदी की भले छोटी सी आभूषण खरीदे, पर वो खरीदिए, आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी नहीं खरीदनी चाहिए। तेल, तेल और उससे संबंधित पदार्थों को शनि का प्रतीक माना जाता है, अतः धनतेरस के दिन तेल नहीं खरीदना चाहिए। दिए जलाने के लिए भी तेल आप चौदस के सॉरी बारस के दिन एक दिन पहले खरीद लीजिए, पर धनतेरस के दिन मत खरीदिए। कांच, कांच और कांच से बनी वस्तुओं को भी धनतेरस के दिन नहीं खरीदना चाहिए। कांच का संबंध राहु से होता है, इसलिए धनतेरस के दिन इन्हें खरीदने से बचना चाहिए। इस दिन कांच की चीजों का इस्तेमाल भी कम से कम करना चाहिए। उपहार न दें। दसवां जो काम आपको नहीं करना है धनतेरस के दिन वो है उपहार नहीं देना चाहिए। धनतेरस के दिन यदि आप किसी को उपहार देते हैं, अर्थात अपने घर की लक्ष्मी को आप दूर कर रहे हैं, दूसरों के घर में भेज रहे हैं, इसलिए इस दिन उपहार नहीं देना चाहिए। आप दीपावली के बाद उपहार दीजिए या दीपावली के पहले उपहार दे दीजिए। धनतेरस और दीपावली का त्योहार आपके लिए शुभ और मंगलमय हो। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हिंदू धर्म, संस्कृति, रीति रिवाज, तीज त्योहार, कथा वगैरह जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए। जय श्री कृष्ण, जय शुभ दीपावली, हैप्पी दिवाली।